वेलकम टू आर यूट्यूब चैनल नौले राइजिंग हब अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूले और लेटेस नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन बटन जरूर दवाएं ताकि जब भी चैनल में नई वीडियो आए तो कैसे आप सब उमीद करती आप सब ठीक होंगे तो जो हमारा टार्गेट ऐसे स्टानो की क्लासे चल रही है जो हमारा एक क्वेक रवीजन चल ला है इसका आज पार्ट एट है अभी तक के पार्ट सेवन आ चुके है जिसने नहीं देखी जाके देगे मोस्त इंपोर्टेंट कोशन की सीरीज लेकर आ रही हूं मैं यह मोस्त इंपोर्टेंट कोशन है मोस्त रिपीटेट कोशन है ठीक है अब जो आपके लिए बहुत हैल्फुल हूंगे आपके आने वाले एक्जाम के लिए तो चलिए ज्यादा समयना लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं निम्ने लिखिन में से कौन वेदांग नहीं है पहले मैं बतायती वेदांग क्या है वेदांग हिंदू धर्म के छे सायग विषय है जो प्राचीन कार्म विक्सित हुए थे और वेदों के अध्यान से जुड़े हुए थे अब ये छे कौन-कौन से थे एक था सिक्षा ठीक कल्प फिर थे व््याकरण ठीक फिर था निरुक्त फिर था चंद फिर था जोतिश ठीक है ये सारे इसके छे विशया थे ठीक धे देखोła मैंने क्या क्या बोला शिक्षा सिक्षा है इसमें दे रखा है, शिक्षा इसका विशय है, कल्प ये भी है, कल्प भी है, ठीक है, निरुकता भी था, ठीक है, निरुकता भी था, व्याकरण है, छंद है, जोतिज है, तो कौन सा नहीं है, ठीक है, पूरु मिमान्शा इसमें पूछ रहा है, कौन सा विदांग नहीं है, तो पूरू मिमान्शा नहीं है, ठीक है, और पूरू मिमान्शा क्या है, फिर पूरू मिमान्शा एक Hindu philosophical text है, जो की रिशी जैमीनी ने लिखी थी, ठीक है, और ये विदांग के अंदर नहीं आता है, विदांग के अंदर 6 subjects आते हैं, ठीक है, So the next one is small bead like structure inside the ovary of flower called Fool ke anndasai ke anndar chhote man ke jaysi sarraanchnao ko kya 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 te hai Fool ke anndar jo chhote hoote hai na chhote bead like structure hoote hai Unko kya bolte hai? Unko bolte hai ovules Kya bolte hai ovules So the next one is the great asian river mankong does not run through Great asian river mankong kahaan se ho kar nahi bheti hai अब पहले मैं बताती हूँ कहां se bheti hai यह जो mankong है यह दक्षणी पूरवी ACI के प्रमुख नदी है ठीक है? और mankong को चीन में लकांग के नाम से भी जानते हैं किसके नाम से? लकांग के नाम से ठीक है? लकांग के नाम से जानते हैं कभी ऐसा कोशन आ गया कि चीन में किस नाम से जानते हैं तो आपके पास होना चीए यह और चीन के युनान प्रांच से होकर गुजरती है Myanmar और Luas के सीमा बनाती है और Luas और Thailand के बीच अधिकान सीमा बनाती है किस-किस का बता है? मैंने Myanmar और Laos के बीच में और Cambodia दक्षन वियतनाम इन जगे से होकर यह बहती है China से भी बोल दिया मैंने Cambodia भी बोल दिया Laos भी बोल दिया मैंने Vietnam भी बोल दिया मैंने Thailand भी बोल दिया तो कहां से होकर नहीं गुजरती है यह does not run यह Malaysia से होकर नहीं गुजरती है कि सब जगे से होके गुजड़ती है जो जो मैंने नाम बताया आपको ठीक है तो the next one is who discovered the rubber making process through the vulcanization process vulcanization विदी से rubber बनानी की खोज किसने की थी तो किसने की थी ये की थी अपने Charles Goodweer ने किसने की थी Charles Goodweer ने की थी ठीक है और क्या की थी ये देखो important है rubber making process through the vulcanization method ये तो Charles Goodweer ने vulcanization rubber क्या किया था डिस्कवर किया था बाकियों option में आते है John Dunlop इन्होंने क्या किया था ये एक Scott inventor थे इन्होंने racing tire develop किये थे जो racing tire होते है ना tires यूज होते है racing के लिए वो वाले इन्होंने develop किये थे ठीक next है Macmillan Macmillan ने क्या किया था Macmillan ने किया था ये एक Renault publisher थे इन्होंने Macmillan और co company start की थी ठीक है Newton Newton था आपको पता है physician थे इन्होंने law of motion क्या किया था discover किया था ठीक so the next one is on the basis of which phenomena does the jet engine work jet engine किस परिगटना के अधार पे कारी करता है तो किसके अधार पे कारी करता है conservation of linear momentum के अधार पे किसके conservation of linear momentum के अधार पे jet engine work काम करता है ठीक so the next one is Ashoka embarrassed buddhiz Ashoka ने बहुत धर्म कब ग्रहन किया उन्होंने जब बहुत ज़्यादा खून खराबा देख लिया था कलिंगी युद्ध में उन्होंने बहुत ज़्यादा खून खराबा वागेरा देख लिया था उनका मन खराब हो गया था उन्होंने खा अब मैं बुद्धिश्म अपनाऊंगा तो after the Kalinga war उन्होंने क्या करा बहुत धर्म अपना दिया ठीक so the next one is name the gland which has both endocrine and exocrine function उस ग्रंथी का नाम बताया है जिसमें endocrine और exocrine function दोनों होते हैं तो कौन सी है वो मैंने बहुत बार बता रहे है pancreas pancreas में endocrine और exocrine दोनों function होते हैं चिक so the next one is which of the following is not and greenhouse gas किस गैस को ग्रीन हाउस गैस के रूप में नहीं जाना जाता है नहीं पूछ रखा है नौट पूछ रखा है ठीक है अब हम जानते है को मिथेन को greenhouse gas के नाम से जाना जाता है carbon dioxide को nitrous oxide को लेकिन एक hydrogen है hydrogen हमारा ग्रीन हाउस गैस नहीं है ठीक next one is which among the following is produced using heber process निमने लिखित में से कौन heber process का उपयोग करके उतपादित किया जाता है तो कौन सा यूज किया जाता है ammonia ammonia is produced using heber process और यह process किस ने develop की थी Fritz Heber ने तो उसी के नाम पर उन्हों ने अपना डाल दिया हैबर process Fritz Heber ने develop की थी और इसके लिए इनको Nobel Prize मिला था chemistry में 1918 में इंपॉर्टेंट है आ सकता है अब इस बार अगर आपका यह पूछ लिया कि ammonia में यूज किया जाता है अगली बार आपका इनका नाम पूछिया जा सकता है scientist का नेक्स वनीस इन विच रीजंडर रीजंड़ कर सकतो tutte, क्छेथ में होती है तो कि के क्छेथ में होती एक्विटेउर में वर्श पूरे साल भर वह पर पर वर्टा होती थी जोाओ मद्य रीखिए reasons होते हैं वहाँ पर the next one is which one of the following is not a major component of biotic environment इमने लिखे तो मैंसे कौन सा जैविक प्रियावरण का प्रमुख घटक नहीं है तो जो biotic environment है उसमें living factors आते हैं सारे जैसे animals हो गए हम human beings हो गए सारे जितने living factor है ठीक है जैसे plant हो गए ये सब आते है ठीक, plants में भी तो जान होती है सारे living factor और जो abiotic environment होते हैं उसमें non living factors आते हैं जैसे water हो गया पानी non living है ठीक है सारे तो इसमें हमने इसमें पूछ रखा not, not पूछ रखा कि biotic component कौन सा नहीं देखो plant biotic है, animal biotic है composer biotic है, ये सारे biotic है लेकिन water biotic नहीं है water abiotic है, तो यहाँ पर इसका सही option क्या जाएगा water, ठीक है, क्योंकि not पूछ रखा है question भी पूरा पढ़ लिया करूँ, ठीक so the next one is to which political party did चक्रवर्ती राजा गुपालचारी belong to at the same time of his demise चक्रवर्ती राज गुपालचारी की निधन के समय उनका सभन किस राजनितिक दल से था, ठीक है और इनका किस से था, सुवतंतर से था, ठीक है, और ये सुवतंत कब से कब तक exist हुई थी 1959 से 1974 तक exist हुई थी, ठीक है और जो की चक्रवर्ती राजा गुपालचारी ने ही फाउंड की थी है, यही इसके फाउंडर थे, और ये 1959 से 1974 तक चली थी, और ये राजनितिक दल इसी से रिलेट करते है चक्रवर्ती गुपालचारी स्वतंतर से ठीक So the next one is, which of the following protein is found in here बालो में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, क्यारटीन प्रोटीन बालो में पाया जाता है So the next one is, what kind of data you can send by email Emails से आप किस टाइप का data भेज सकते हैं आप audio भेज सकते हैं, आप video भेज सकते हैं आप pictures भेज सकते हैं, आप सब कुछ भेज सकते हैं So the next one is, who was the first scientist to be awarded two Nobel Prizes दो Nobel Prize से समानित होने वाले पहले विज्ञानी कौन थे तो कौन थे, Mary Query एक मात्र ऐसे थे, जुनको दो Nobel Prize मिला ये तो मिला दो Nobel Prize, लेकिन दोनों अलगला फील्ड में मिला इनको physics में, 1903 में मिला और chemistry में, 1911 में मिला एक मात्र ऐसे ये, कौन बन गे? पहले scientist बन गे, Mary Query जिनको दो अलगला सब्जेक में Nobel Prize मिला So the next one is, which of the following is a typical semiconductor? निमने लिखित में, कौन एक विशिस्ट अर्दचालक है कौन है एक typical semiconductor? Germanium, silicon भी है, silicon भी option आ सकता है Silicon, germanium ये एक typical semiconductor माने जाते हैं So the next one is, Sir Air Coot was associated with which of the following? Sir Air Coot का सब्वान निमने लिखित में से किस के साथ है? पहले हम बताते हैं, Sir Air Coot थे कौन? ये एक British soldier थे, politicians थे, राजनितिक थे जो 1768 से 1780 तक House of Common में बैठे रहे उन्होंने भारत में British Sena के कई वर्षों के लिए जाना जाता है तो जो भारत में British Sena थे, उनके साथ उनका काम बहुत सालों तक जाना जाता है फिर Wandi Wars की लडाई में उनकी जीत को ब्रिटेन और फ्रांस के बीज, भारत में नियंतरन के संगर्स में एक नया मोर माना जाता है किसमें बोला मैंने? Wandi Wars के युद्ध में तो इसका relate किससे है? Battle of Wandi Wars से, ठीक है? तो the next one is, who gave the slogan दिल्ली चलो? दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? तो किसने दिया था? नेता जी, सुभाज चंद्र बोश जी ने बोला था दिल्ली चलो जिक तो the next one is, in the 1950 and 60, which country people was severely affected by mercury pollution related disease, Minimata अब देखो इससे हमाई पता चल गया, mercury pollution disease का नाम क्या होता है Minimata M से आप रिलेट कर सकते है M से M Minimata, अब 1950 और 60 के दशक में बहुत जादा severe problem हो गई थी एक country में, ठीक है? इसी से बहुत जादा production से बिमारी हो गई थी Minimata की, ठीक? वो कौन सी country थी? वो थी Japan इससे हमें एर भी पता चल गया है, 1950 से 60 में और कौन सी है, mercury pollution disease है, क्या नाम है? Minimata कहां होई थी? जापान में होई थी, ठीक? So the next one is, which of the following is related to horticulture? निमने लिखित में ऐसे कौन बागवानी से संबन देते हैं? ठीक? अब थड़ा option में देख लेते हैं, green ये किस्से है? agriculture से, किस्से है ये? agriculture से, ठीक है? white, white से तो related देखो, green क्या होती है? हमारी हरी भरी घाज, सारे agriculture, green होता है ना? white, सफेद क्या होता ह dairy, तो ये dairy से है, ठीक है? golden, ये किस्से है? ये है अपना horticulture, ठीक? अब थोड़ा और option में जाती हूँ, blue, blue revolution भी होता है, वो किस्से है? marine of fish, पानी से related, marine of fish से है, ठीक है? yellow किस्से है, वो है अपना oil से, किस्से है? oil से related, ठीक? so the next one is, soda as is name for soda as किसका नाम है? तो किसका नाम है? Na2CO3, बताओ, Na2CO3 का होता है? and, and he draws sodium carbonate, ठीक है? sodium carbonate, Na2CO3, so the next one is, the bricks bank would have its headquarter in, brick bank का मुख्याले कहा हो है? कहां है चाइना में संगाई चाइना में है ठीक है और ब्रिक्स की कौन कौन सी कंट्री है B से ब्राजील, A से रसिया, I से इंडिया, C से चाइना, S स साउथ अफरिका ठीक है हो गया याद So the next one is the term is often used to refer step by step procedure to solve a problem किस समस्या को हल करने के लिए चरण दर चरण परिक्रिया को संधर्वित करने के अक्षर डाश अब का प्रियोग किया जाता है Step by step procedure अगर हम use कर रहे हैं किसी problem को solve करने के लिए तो उसको हम क्या बोलते हैं? algorithm बोलते हैं So the next one is 40 degree north latitude act as demarcation line between 40 degree and actions किस के बीच सिमांगन रेका का रूप में कारी करता है तो किस के करता है? north and south वाइटनिम की ठीक है और इसको 17th parallel line भी बोलते हैं कभी 17th parallel line आ गया तो आप confuse मत होना 40 degree north latitude को 17th parallel line भी बोलते है ठीक थोड़ा option में आ जाते हैं अब यह north and south korea इसको क्या बोलते है 38th parallel line क्या बोलते हैं 38th parallel line ठीक US and Canada इसको क्या बोलते हैं 49th parallel line बोलते हैं इंद उनों के बीच जो भी demarcation line होती है उसको 49 बोलते हैं और north and south korea के 38th बोलते हैं और जो 40 degree latitude होता है 17th parallel line वो हमारा north and south बाइटानिम के बीच में हैं ठीक तो नेक्स वन इस बाल, पाल, लाल वर्ट दा मोस्ट प्रिविनेंड लीजर और बाल, लाल और पाल किसके सबसे प्रमुख नेता थे बाल कौन है? बाल गंगा धरती लग ठीक है पाल कौन है? विपिन चंदरपाल लाल कौन है? लाला लाजपत राय तो ये किसके थे? ये थे Congress Party के प्रमुख नेता थे तो नेक्स वन इस वर्ड लॉंगे सैंड स्टोन केव हाज बीन डिस्कोवर इन मेघाले What is the name of sandstone cave मेघाले में दुनिया की सबसे बलवा पत्थर की गुफा की खोज की गई उस बलवा पत्थर की गुफा का नाम क्या था? ठीक है तो क्या नाम था? सैंड स्टोन केव है और कहां पर है? मेघाले में The next one is which of the following is not used as moderator in nuclear reactor निम्न लिखेत मैं से किसे किस का उप्योग परमाणू रियक्टर में moderator के रूप में नहीं किया जाता है नहीं पूछ रहा है So the next one is In which of the following year भारत निर्मान योजना वस लौंग निमने लिकेत में से किस words भारत निर्मान योजना सुरू की गई थी किस words की गई थी 2005 में कब की गई थी 2005 में की गई थी भारत निर्मान योजना ठीक और इसका main focus क्या था country के जो ruler parts है उसमें road, housing, irrigation, electricity, communication को develop करना था भारत निर्मान से ही पता चला है निर्मान करना और यो 2005 में लौंच की गई थी ठीक तो the next one is in ms excel is a collection of rows and columns that hold text and number ms excel में dash, punctियों और stumbo का एक संग्रह है जिसे text और number होते हैं ठीक है तो उसको क्या बोलते हैं rows मतला rows है और columns है ठीक है उसमें text होते हैं text something ABC and numbers होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं यह पूरी चीच को worksheet क्या बोलते हैं worksheet ठीक तो यहां तक के 30 most important question थे जो की बहुत बहुत ही important question है most question है most previous year के question है repeated question है आपके लिए काफी helpful लोंगे ठीक है तो चलिए मिलते हैं अपनी ऐसी next video